जब भी नया घर बनाएं, कुछ इंटरनल फिटिंग यदि हम साथ ही साथ करा लेते हैं तो हमें आर्थिक एवं मानसिक परेशानी से तो बच जाते हैं, साथ ही साथ मकान की तोड़ाफोड़ी, इंटीरियर का भी नुकसान भी नहीं होता है। दोस्तों, हम जानते हैं कि घर निर्माण करते वक्त कई बार बजट की समस्या होती है, हमें कई बार कटौती करनी पड़ती है। यदि भविष्य में हमारे पास पैसा आ जाता है तो हम यदि इंटरनल फिटिंग किया हुआ होता है तो हमें केवल एसेसरीज को ऐड ही करना होता है। यदि ये सभी चीज़ों के लिए बार-बार तोड़ाफोड़ी करेंगे तो हम इन सुविधाओं का उपयोग नहीं कर सकते। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। पहला है आरओ। घर बनाते वक्त रसोई में आरओ की फिटिंग इंटरनल ज़रूर करवा के रखें, बाद में बजट होने पे आरओ आप उसमें ऐड कर सकते हैं। दूसरा हीटर। यदि हीटर की फिटिंग एवं बिजली का पॉइंट भी आप साथ ही साथ किचन के सिंक के ऊपर एवं बाथरूम में टाइलों के ऊपर ज़रूर दे देवें ताकि बाद में आपको हीटर ऐड ही करना पड़े। चिमनी। बजट कम होने की वजह से अक्सर हम चिमनी नहीं लगवा पाते, परंतु यदि आप उसका ऊपर की साइड में छेद, लाइट का पॉइंट एवं खिड़की की बनावट इस तरह करवाएं ताकि आपको बाद में भविष्य में चिमनी लगवाते वक्त कोई भी परेशानी ना हो। गैस लाइन। अक्सर देखा जाता है कि हम सिलेंडर को स्लैब या काउंटर के नीचे रखते हैं। कई बार महिलाएं अकेली होती हैं तो सिलेंडर रखने एवं लगाने में बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसके लिए गैस लाइन की आप फिटिंग करवाएं और सिलेंडर को पोर्च इत्यादि जगह पर कवर्ड कर रख सकते हैं। यदि भविष्य में गवर्नमेंट की गैस लाइन की लाइन आती है तो आपको बिना तोड़ा-फोड़ी किए हुए आप उसको जोड़ सकते हैं। सोलर इन्वर्टर या घरेलू इन्वर्टर। सोलर बिजली आजकल आप देख रहे हैं बिजली की कटौती, कोयला की कमी के कारण अक्सर हम देखते हैं, इसलिए छत पर सोलर इन्वर्टर या घरेलू इन्वर्टर के लिए जगह एवं उसकी फिटिंग हर कमरे, रूम, हॉल, किचन इत्यादि में आप उनका पॉइंट एवं स्विच ज़रूर लगवाएं ताकि बाद में आपके बजट आने पर आप उसमें कनेक्शन बार-बार नहीं करना पड़ेगा। कैमरा, मेन गेट का कैमरा। आजकल सूने मकानों में चोरी की घटना हर रोज़ हो रही है। गाड़ियां बाहर रोड पर पार्किंग रहती है। सुरक्षा के लिहाज से मेन गेट और अंदर जहां जहां भी आपको कैमरा लगवाना है उसका पॉइंट एवं उसका वायर और डीवीआर की जगह एक सुनिश्चित करें और वहां तक उसका वायर ज़रूर देवें।
टंकी का सेंसर या अलार्म। यदि आपने टंकी इत्यादि में अलार्म या सेंसर नहीं लगा रखा तो कई बार पानी ओवरफ्लो होने पर बहता रहता है, पानी की बर्बादी होती है और आपके टैंक में पानी कम या ख़त्म होने पे आपको पता भी नहीं चलता। इसके लिए घर पर पानी के टंकी के पास वायर एवं पॉइंट ज़रूर छोड़ें। इसका एक तार किचन या पोस्ट तक ज़रूर लाएं ताकि जहां अलार्म हम लगा सकें। केबल कनेक्शन, जब भी घर बनाएं तो केबल कनेक्शन का वायर ज़रूर डालें और सुनिश्चित करें टीवी आप कहां कहां लगवाएंगे। यदि एक से ज़्यादा जगह पे लगवा रहे हैं उनको उसी हिसाब से फिटिंग कर उसका वायर छत पर जहां केबल टीवी का एंटीना लगेगा वहां तक ज़रूर छोड़ें ताकि भविष्य में तोड़ा-फोड़ी ना हो सके। नेट वाईफाई, 21वीं सदी युग में बिना इंटरनेट के हर इंसान को रहना मुश्किल है या यूं कहूँ नामुमकिन है। अभी फाइबर युग के दौर में यदि आप घर बना रहे हैं तो आपको जहां भी कंप्यूटर रखना है वहां से केबल वायर एवं पॉइंट ज़रूर रखें और इसकी एक केबल बाहर लाकर इलेक्ट्रिसिटी पोल तक रखें। नाइट स्विच, बेडरूम में फैन लाइट इत्यादि का स्विच ऑन ऑफ का बेड के पास टू वे स्विच ज़रूर बनवा सकते हैं ताकि आधी रात को यदि आप उठने पे ऑन ऑफ करना हो तो आपको बिस्तर से उठकर गेट के पास नहीं आना पड़ेगा। पानी व बिजली कनेक्शन, कई बार हमने देखा है कि कई कॉलोनियाँ गवर्नमेंट से अप्रूव्ड नहीं होने की वजह से पानी बिजली का कनेक्शन देरी से लगता है। उस कंडीशन में हमें पानी की लाइन पोर्च से बाहर लाकर छोड़ दें ताकि भविष्य में गवर्नमेंट की लाइन आने पे उसमें जोड़ देवें ताकि पोर्च के या गैराज की फ्लोरिंग को तोड़ना ना पड़े। इसी तरह बिजली की लाइन को भी आप इलेक्ट्रिक पोल तक लाकर छोड़ देवें ताकि भविष्य में कनेक्शन होने पे उसी लाइन में जोड़ देना पड़े।
एसी पाइपलाइन, यदि आप बजट कम है लेकिन एसी की फिटिंग आप जिन कमरों या हॉल में चाहते हैं उनमें ज़रूर करवाएं ताकि भविष्य में आपके पास पैसा आने पे आपको इंटीरियर और दीवार की तोड़ा फोड़ी करना ना पड़े, केवल एसी फिट करना ही काफ़ी।
दोस्तों ये थी कुछ इंटरनल फिटिंग जो कम बजट में भी हम करवा सकते हैं और बाद में इसके एसेसरीज को हम जोड़कर घर की तोड़ा फोड़ी, आर्थिक एवं मानसिक नुकसान की परेशानी से हम बच सकते हैं। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर अधिक से अधिक शेयर करें ताकि किसी को नुकसान ना हो। चैनल को सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट करें ताकि मैं अधिक से अधिक जानकारी आप तक पहुंचा सकूं। स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।